परमेश्वर के नाम की महिमा हो। यूहन्ना की पहली पत्री पहला अध्याय की तीसरे और चौथे वचन की ओर हम देखेंगे और मनन करेंगे। तीसरे और चौथे वचन में हम ऐसे शिक्षक दे सकते हैं कि जो जीवन है, जो प्रभु में था, जीवन को, जीवन के बातें जो बताया गया है, यूहन्ना अपने वचन को या अपने पत्री को पढ़ने वाले व्यक्ति को यही कहते हैं, जो जीवन को हमने देखा, हमने अनुभव किया और ये जीवन की जो बातें जो गया है करके इन तीन और चार में बताते हैं। प्रिय बहनों, हम सब जानते हैं जैसे ये सुवार्ता का घोषणा शुरू हुआ तब से लेकर दूसरे जो विश्वास में रहने वाले लोग या जो दूसरे जो धर्म में रहने वाले लोग हमेशा ये जो सुवार्ता घोषणा करने जो लोगों को देखकर या इस जीवन के बारे में बताने वाले को देखकर यही आरोप बार बार करते हैं कि यही लोग धर्मांतर करता है। तो प्रिय बहनों, हम ऐसे घटना बार बार जो होते हैं तो ऐसे एक घटना हुआ कि एक मंडली से कुछ लोग पर्ची लेकर या ट्रैक्ट्स लेकर एक गांव में जो बांटा गया, उस न, उस ट्रैक्ट में एक नंबर दिया था कि ज़्यादा कुछ जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे कॉल करना करके हम इस ट्रैक्ट के नीचे लिखा रहता है, तो कुछ इन्फॉर्मेशन ज़्यादा चाहिए तो ये नंबर दिया जाता है। जो वो नंबर जो है उस मंडली का जो सेवक का नंबर था, तो एक स्त्री ने उस नंबर पर कॉल किया और बोली, मेरा धर्म जो मेरा धर्म में मैं मेरा धर्म में रहता हूँ, तू मेरा धर्म को चेंज करना करने की कोशिश मत करना, ये मेरा धर्म अच्छा है करके इन्होंने इसको सेवक को बताया। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें ही वो स्त्री रहना चाहती है, वो बोल रही है कि मैं इसी धर्म में रहना चाहती हूँ। और ये सुनकर ये सेवक ने बड़ी नम्रता के साथ कहा कि हम भी नहीं चाहते हैं कि तुम तुम्हारे धर्म को बदले, क्योंकि धर्म को बदलने से कुछ मतलब नहीं है। हमने उस पर्ची में धर्म की विषय में बिल्कुल भी नहीं लिखा है, लेकिन हमने यही लिखा है कि जो जीवन हमको मिला है, नया जीवन हमको मिला है विश्वास के द्वारा, यीशु मसीह के यीशु मसीह को जब हमने स्वीकारा तो जो जीवन हमको मिला उसके बारे में हमने उस ट्रैक्ट्स में लिखा है। उसने बड़ी नम्रता के साथ ऐसे बताया कि तो इस ऐसे इन स्त्री को बताया। तो प्रिय बहनों, वही बात यूहन्ना बता रहा है कि यूहन्ना को एक नया जीवन मिला, मिल गया। यीशु मसीह के द्वारा उसको एक नया जीवन मिल गया। उस जीवन के बारे में यूहन्ना बता रहा है। जिस पापी व्यक्ति को नया जीवन मिला है, वो व्यक्ति अपनी गवाही दूसरे को बताना है। उनकी जो आत्मिक जो जीवन की जो अनुभव है, वो दूसरे को बताना, उनकी गवाही बताना बहुत ज़रूरी है। तीसरे वचन को हम पढ़ते हैं तो वहाँ यो पहला यूहन्ना के जो तीसरे वचन को हम पढ़ते हैं तो वहाँ जब ये बात यूहन्ना लिखा, उसके मन में पांच ऐसे उद्देश्य जो था इस जीवन को बांटने के विषय में। पहला जो मुद्दा ये है, यूहन्ना बता रहा है, देख हम इसलिए इस जीवन के बारे में बता रहा है कि हमारे साथ एक संगति हो जाए। संगति का जो इंग्लिश की जो उसकी अर्थ जो है, इंग्लिश में बताते हैं कि फेलोशिप। इसका सिंबल एक मीनिंग ये है कि टू हैव इन कॉमन। तो कुछ ऐसे बातें हैं हमारे जीवन में कॉमन हो जाते हैं। ये बातें कितनी सच है कि एक पापी मनुष्य उद्धार पाते हैं, नए जीवन मिलते हैं, तो वो उस पवित्र परमेश्वर के साथ कुछ बातें जो कॉमन हो जाते हैं। मतलब मनुष्य पापी होने के कारण जो उस महान उस पवित्र परमेश्वर के साथ उनको कुछ लेना देना नहीं, वो परमेश्वर से सचमुच दूर है, ना रिश्ता है ना उनसे कुछ लेना देना है। लेकिन हम देखते हैं यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर ने ऐसे अनुग्रह जो पापी मनुष्यों को दे रहा है, ताकि उस अनुग्रह के द्वारा मनुष्य परमेश्वर के साथ मिले और उसके साथ संगति रखे और उसके कारण जो प्रभु में है, जो है उस पापी मनुष्य को जो मिल जाए। प्रिय बहनों, यही बातें यहाँ एफेसियों की जो पत्री है, एफेसियन की जो पत्री है, पहला अध्याय की तीसरे वचन में पढ़ते हैं कि जो स्वर्ग में जो सारे आशीषें हैं, वो सारे आशीषें परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमको दिया गया है। कि उन तमाम आशीषें हैं, उन आत्मिक आशीषें हैं, वो कभी नाश नहीं होते हैं। तो वो हमारे साथ हमको मालूम है कि इस संसार की आशीषें थोड़ी समय का है, हमारे साथ कायम नहीं रहता है। लेकिन जो ऐसे आशीष परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमको मुफ्त रीति से दिया गया है ताकि वो हमेशा हमारे साथ रहे। तो प्रिय बहनों, उन तमाम आशीषें हमारे जीवन तक पहुंचाने के लिए हम देख सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए उस कलवरी क्रूस पर बलिदान हो गया। तो उसने अपने शरीर को तोड़ा गया, और अपने लहू आखिरी बूंद तक, आखिरी बूंद तक लहू वो बहाया हमारे पापों के लिए, हमको बचाने के लिए, हमको उस परमेश्वर के साथ संगति करने के लिए उसने अपना प्राण कालवरी क्रूस पर दे दिया और उसके लहू से प्रभु ने आपको और मुझे खरीद लिया है। तो खरीद कर उसने हमको परमेश्वर का घर का सदस्य सदस्य बना लिया। कितनी बड़ी आशीष है जो परमेश्वर में यीशु मसीह की जो कालवरी की मृत्यु के द्वारा हमारे जीवन में दिया है। केवल उतना नहीं, हम दूसरी जो हम दूसरी पतरस की पत्री पहला अध्याय की चौथा वचन की आखिरी भाग में हम ऐसे पढ़ते हैं, हम इस तरह से पढ़ते हैं कि ईश्वरीय स्वभाव के सम समभागी हो जाओ, ईश्वरीय स्वभाव के समभागी हो जाओ। देखो, हम जब इस संसार में जन्म हुआ तो Adam के संतान होकर जन्म हुआ। Adam में जो पाप स्वभाव थे, उस पाप के साथ हमारे जन्म हुआ। वही बातें हम भजन संहिता 51 में दावीद बताते हैं कि मेरे माँ ने मुझे पाप में जन्म दिया है। तो प्रिय बहनों, ये हमारे पाप की स्वभाव है हमारे शरीर में, लेकिन जो यीशु मसीह के साथ संगति रखने के कारण ये पवित्र वचन यही बता रहे हैं कि जो ईश्वरीय स्वभाव केवल और केवल प्रभु में है, परमेश परमेश्वर में उस स्वभाव जो हमारे अंदर रखा गया है, हम ईश्वरीय स्वभाव का सहभागी हो गया करके यहाँ पढ़ते हैं। देखो कितने आश्चर्य की बात है कि पुत्र परमेश्वर मनुष्य बनकर मनुष्य के रूप लेकर संसार में आया और जो सौ टके जो मनुष्य बना, इसलिए मनुष्य बना ताकि वो परमेश्वर के गुण है, परमेश्वर के गुण है, परमेश्वर की स्वभाव है, तो वो हम जैसे पापी मनुष्यों को मिल जाए। प्रिय बहनों, यही हुआ है। हम देखते हैं कि संगति के हम देखते हैं कि उस संगति के द्वारा प्रभु के साथ हमने रखा उस संगति के कारण परमेश्वर का स्वभाव, ईश्वरीय स्वभाव परमेश्वर ने हमको दिया है। इस संगति के द्वारा हम दूसरी बातों को देख सकते हैं कि जो मनुष्य में जो अकेलापन जो है वो उसको दूर करते हैं। तो हम देखते हैं ऐसे संसार में से कितने लोग हैं, चाहे कि वो अपने लोगों के बीच में रहते हैं, लेकिन उसके अंदर के अंदर, उसके हृदय के अंदर एक अकेलापन का महसूस होता है। तो प्रिय बहनों, हम देखते हैं कि इस वचन के द्वारा, इस संगति के द्वारा तो उस अकेलापन को परमेश्वर दूर करता है, परमेश्वर दूर करता है। इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने मत्ती की जो सुवर्तमान ट्वेंटी एट की ट्वेंटी में वच, इस वचन में हम ऐसे पढ़ते हैं कि जो मत्ती की Matthew chapter twenty eight words twenty में इस तरह से पढ़ते हैं कि मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारा संग हूँ। तो आखिरी वचन में इस तरह से लिखा है कि मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारा संग हूँ। तो हमारे साथ हमारे इस जीवन के अंत तक नहीं, बल्कि हम देखते हैं कि पूरे अनंत काल तक हमारे साथ रहने वाला हमारा परमेश्वर। प्रिय बहनों, ये संगति के शुरुआत इस संसार में हुआ है, लेकिन ये संगति ऐसा है वो कभी समाप्त नहीं होते हैं। परमेश्वर को जो हम धन्यवाद देंगे क्योंकि जब ये जीवन को बांटा गया तो उसमें एक संगति का शुरुआत हुआ और उस संगति में प्रभु ने हम हर एक को लाया है। इसलिए हम परमेश्वर को धन्यवाद देंगे, हम परमेश्वर की स्तुति करेंगे। परमेश्वर की धन्य नाम की महिमा हो।